हेलो दोस्तों आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत श्वागत है आज मैंने बनाया है ये डोर मेट देखिए कितना प्यारा सा सुन्दर सा ये दिल बनाया है मैंने इसे बनाना बहुत ही आशान है वो बहुत ही आशान तरीके से ये बन जाता है इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और बहुत ही जल्दी बनके तयार हो जाता है ये मैंने साडियों में से डुपटों में से और जो बलाज पीस आते हैं उन में से बनाया है एक एक इंची की मैंने पट्टियां कटके हैं सभी में से तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं ये देखो मैंने ये डूर मैट बनाया है शुरू बात से बता रही हूँ ये डूर मैट बनाया है मैंने 45 फंदों का यानि 45 फंदों का ये डूर मैट बनाया है मैंने इसके मेरी दूसरी वीडियो है अब मैं एक और वीडियो बना रही हूं इसी की तो देखो मैंने ये नौलंबर की सलाइल लिए हैं और एक एक इंची की मैंने सभी गोलों की पट्टियां कट कर ली हैं यानि सभी साडियों की या डुपट्टों की या आपके पास कोई भी लॉवन जो ब्रोज पीस आतिया है हो हो गुषवी हो आपके पास इस तरीके से एक एक इंची की पटियां कट कर लाएं देखो मैने एक एक इंची के करीएं सभी पट्टियां देखो देखो ऐसे ही ये वाली की है सबी पट्टियां यानि टोटल मैंने एक एक इंची की कट करें की हैं अब क्या करेंगे अब ये तो मेरा साधा है दोर्मैट इन्हें हम अठा देते हैं एक बार फिर से ये तो मेरा साधा दोर्मैट है आप एक फंदा यहां से डालें और फंदे बड़ाएं इसमें मैंने इसमें भी 45 फंदे बड़ाए हैं एक जिब्बे में और 45 फंदे फिर एक एक करके मैंने ये गठाई हैं अब ऐसे ही मैंने ये चार गिब्बे बनाए थे और ये मैंने चारो एक दूसरे के साथ अटेच कर दी हैं अब क्या करेंगे अब इसकी मैं दिल की सेफ दोंगी इसे इसे दिल की सेफ देने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो आपको मैं बताती हैं इसके लिए हमें कलियां बनानी पड़ेंगी कली किस तरीके से बनाएंगे मैं आपको बताती हैं देखो, यह मैंने एक गोला लिया है पहले, अब इसमें टोटल हम 30 फंदे डालेंगे, यहारी 13 फंदे डालेंगे, 30 फंदे डालेंगे, हम फिर कैसे बनाएंगे, यह मैं आपको बताती हूँ, इस तरीके से फंदे को डालेंगे, देखो, टोटल फंदे हम 30 डालेंगे, 30 से ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि अगर आप 30 से ज़्यादा डालेंगे, तो आपके इस बाले डूर मैट की फिटिंग अच्छी नहीं आएगी, यानि जो हम सिलाई करेंगे इसके साथ, तो वो बड़ी हो जाएगी और यह छोटा पड़ जाएगा, तो 30 फंदों की ही हम कलियाँ बनाएंगे, इतनी आशानी से बन जाती हैं कलियावे, कि आप देखते रह जाएगे कि इतनी आशान तरीके से दिल कैसे बना दिया, देखते हैं, पहले, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना, ना तो कोई फंदे हमें गठाने हैं, ना बढ़ाने हैं, ना उल्टे उल्टे लेने हैं, सीधा फंदा नहीं लेना है, अगर आप मेरी इस वीडियो को पूरा देखेंगे, तो आप इस तरीके से डोर मैट बहुत ही आशान तरीके से बना लेंगी, और आपको टाइम भी नहीं लगेगा, और बहुत ही जल्दी आप दिल बनाना सीख जाएगे, देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे निउ हैं, तो प्लीज पहले मेरे चैनल को, यानि पहले मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लेना, वीडियो को मेरी को लाइक करना प्लीज, और क में चरूल करना, ताकि मुझे पता चलना चाहिए, कि आपको मेरे वीडियो कैसी लगे, तो देखिए, फिर से मैं आपको बताती हूँ, इस हम पूरी रोको बना लेंगे, देखिए, मैंने ये पूरी रोको बना ली है, देख, ये मैंने पूरी रोको बना ली है, अब हम एक डिबे से नाप करेंगे, इसका, क्योंकि कहीं ये पूरी बैठ रही है, कि नहीं बैठ रही है, देखो, यह हसनाप करो, आपको अच्छा से दीखेगा नहीं, तो देखिए, ये मेरे पूरे डिबा को कवर कर रही है, मेरी सिलाई, अब ऐसे ही स्रिफ हमने इसमें 30 फंदे डालेते, एक बार अगर बनाना चाहती है, ये 45 फंदों का है, अगर इससे भी बढ़ा बनाना चाहती है, तो अपने सिलाई पे फंदे डाल के इस तरीके से नाप कर लें, अगर एक जिब्बे पर पिक्स आ रहे हैं, तो उनी जिब्बों उसी सिलाई के फंदों से बनाना शुरू कर दें, अगर कम बैठ रहे हैं, यानि कम ज़्यादा लग रहे हैं आपको, तो एक दो या बढ़ा लें या गठा लें, तो हम क्या करेंगे, इस वाले फंदे को हम उतारेंगे, इसे मैंने नहीं बुना है, उतारा है, अब पूरी रो को हम बना लेंगे, यानि सिर्फ दो फंदे तो पहले हम इस रो को पूरी को बना लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको फिर दिखा, देखिए, मैंने इस रो को पूरा बना लिया है, देखो, ये पूरा बना लिया मैंने, अब मैंने लाष्ट में दो फंदो को छोड़ा है, तो ऐसे ही हम यहां से दो फंदे छोड़ द अब धागी को हम अपनी तरफ ले लेंगे देखो अब यहां से हम बनाना फिर से सुरू करेंगे ऐसे ही जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था उल्टा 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 पूरी रो बनाएंगे ऐसे ही अब क्या करेंगे इधर की साइट से मैंने यह दो फंदा छोड़े हैं मैं फिर से बता रही हूँ और इस वाले फंदे को हम ऐसे लेंगे इस तरीके से देखो इधर की साइट में कर लिया यह दागा अब यहां से ऐसे स्लाइड आ लेंगे और एक फंदा लेंगे देखो इस तरीके से क्या होता है हमारी किनारे बहुत ही सुन्दर आती है चोटी की तरहाए अब इस फंदे को हम बनाएंगे नहीं उतारेंगे और सभी फंदों को हम बनाएंगे तो ऐसे ही हम बुनते जाएंगे और अपने डोर मेट की डिजाइन बनाते जाएंगे यानि इसी तरीके से कलियां बना लेंगे अब की बार मैंने ये दो फंदे छोड़े थे अब की द्वारा से हम देखो एक बार मैं इससे बुलनू थोड़ा सा और कि देखिए पहले मैंने दो फंदे छोड़े अब की बार मैंने चार पंदे छोड़ दी यहीं से अपने दागे को इदा की साइट में कर लेंगे और फिर से बनाना शुरू कर देंगे कि इस वाले लाश्ट वाले फंदे Gra weiter को हम सीधा ही लेंगे उल्टार नहीं बुनेंगे एक वार सीधा लेंगे फिर द्वारा से फंदा उतारेंगे अपनी बुनाई एसे ह ही शेंप कर दो दो पोुड़ते जाएंगे अपनी पूरी कली तयार कर ले, तो आप देख रहें पूरी रो बना लिए है अभी थोड़ा सा बाकी है उसे भी मैं दिखा देती हूं इस फंदे को हम उतारेंगे फिर इसे बनाएंगे और फिर दो फंदे छोड़ दी है अपनी तरफ आएंगे देखो और फिर से बनाएंगे एक फंदे को इस तरीके से यह वाला फंदा हम सीधा ही लेंगे इससे क्या उता है सीधा लेने से मैं आपको एक बार फिर से बताती हूँ देखो यह वाली किनारी कितनी अच्छी आती है इसके तो अब इस वाले फंदे को हम उतारेंगे अब यहां से क्या करेंगे अपने धागे को कट कर देंगे उतार के फंदे को यहां से कट कर दिया अब दूसरा कलर लगाएंगे इस तरीके से देखिए मैंने दूसरा कलर लगा लिया ऐसे ही अब सभी फंदों को एक साथ बनाएंगे यह हमने दूसरा करके फंदे छोड़े हैं उन सभी को ऐसे बना लेंगे देखो इस तरीके से मैं थोड़ा सा आपको एक दो लान बना कर दिखाती हूं तो देखिए मैंने ये दो कली बना ली हैं तीसरी कली मैं बनाने जा रही हूं तो ऐसे ही हमें टोटल छे कली बनानी हैं, तो पहले ऐसे ही दो दो फंदे चोड़ते हुए 6 कली बना लेती हैं, उसके बाद में मैं आपको फिर दिखाती हूँ, तो देखिए मैंने 1, 2, 3, 4, 5, 6, यानि मैंने टोटल 6 कली बना ली हैं, अब क्या करेंगे, आप इसे हम उतार देखिए, देखिए, छिखिए 6 कली बनाकर मैं एक लूँगा लगाई है, दोने तरफ से, अब हम ऐसे उतारेंगे इसे, डबल फंदा लेंगे, और एक, और देंगे, फिर से इस पंदे कोृष भीपर लगाएंगे, और फिर से जबल करेंगे, और फिर एक बना देंगे, फ सबी फंदों को उतारना है कितने आसानी से फंदे उतर जाते हैं देखो तो ऐसे ही हम सबी फंदों को उतार लेते हैं उसके बाद में आपको फिर दिखाती हूँ तो देखिए मैंने लास्ट भी फंदा में आपको बता के दिखा रही हूँ ऐसे ही करना है एक फंदे में से जबल फंदे करने है लाईयों को अठा देते हैं अब इसे गोले को इस पैसे निकाल लेते हैं इससे क्या होगा इससे हमारी एक नौट लग जाएगी और हमारा जोर् अब क्या करेंगे हम, देखिए, एक मैंने ये वाला पर्त बनाया है, छेकलियों का, और एक मैंने ये बनाया है, छेकलियों का, मैंने दो पर्ते बनाई है, ऐसे सिल सकती है, अन्जाकार का, इस तरह के सिल सकते हैं, और दूसरी जियान हम ऐसे सिल सकती हैं, देखो, दिल की दे सकते हैं इसे, ऐसे और ऐसे, देखो ये मेरा दिल बन के तयार हुआ, तो अब मैं आपको दिल की सेफ में सिलके दिखा रही हूँ, अब देखिए मैंने ये स्वी दागे लिए है, ये मैंने रील का दागा चलर लिया है, अगर आपके पास उन का दागा हो तो आप उससे भ हुआ है। अब देखिए यहां से, इस तरिके से सिल्ना, है हमें। एक बार में आपको दिखा दिखादेति हो, कोई नहीं चमक रही है। इस तरीके से, हमें पूरी दो इस बिखा दो, इस दोलमेट की चाहरा है। तो पहले कर लेते हैं, एक तरप की, फिर दूसे ज़ना की तरफ की में आपको दिखाती हूँ, तो देखिए मैंने ये सिल्लिया है, अब क्या करेंगे, ये मैंने सिल्लिया पूरा, अब यहां से हम दागे को कट नहीं करेंगे, एक बार में आपको फिर से बता रहे हूँ, इस तरीके से भी आप अंडा अकार कार भी बना शक्ती है, ते इस तरीके से अब यहां से सिल्लेंगे, देखो, कितना बड़ा दिल बनेगा इसका, तो इसे भी हम सिल लेती हैं पहले, उसके बाद में मैं आपको फिर दिखाऊंगे, तो देखिए मेरा ये दिल सिल्ल के तयार है, दागे को कट कर देते हैं, नोड लागा, और इसे अब हम सीधा कर लेते हैं, देखिए, कितनी अच्छी इसकी किनारी आई है, और कितनी अच्छी इसकी सुन्दर से प्यारी से इसकी जिजाना आई है, देखो, कितना सुन्दर लग रहा है जोर में, दिल वाला, इसे मैंने दिल की सेब दी है, देखो, देखो, बहुत बड़ा है ये अगर आप छोटा भी बनाना चाती है तो छोटा भी बना सकती है अगर इससे भी बड़ा बनाना चाती है तो बड़ा भी बना सकती है तो देखिए कितना प्यारा सा सुन्दर सा डोर्मेट यह बनके और सिलके पूरी तरह से तयार है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें दोस्तों सेर करें कमेंट करें तो फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइब